हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं ड्रग मेटाबॉलिज्म की। तो ये जो ड्रग मेटाबॉलिज्म होता है, इसमें होता क्या है कि जो हम ड्रग दिए उसका मेटाबॉलिज्म हो जाता है और मेटाबॉलिज्म होकर वो बॉडी से एक्सक्रीट होती हैं। तो उसमें दो रिएक्शन होते हैं, फेज़ वन रिएक्शन और फेज़ टू रिएक्शन। तो इन्हीं दोनों में क्या होता है ये यहाँ पे बताया गया है। तो देखिए, drugs can be metabolized by either or both phase one and phase two reactions. तो इसमें यह बताया गया कि ड्रग्स फेज़ वन से भी मेटाबोलाइज हो सकती हैं और फेज़ टू से भी, या दोनों से। यानी कोई भी ड्रग ओनली फेज़ वन रिएक्शन से मेटाबोलाइज होगी और हो सकता है ओनली फेज़ टू से मेटाबोलाइज हो, और हो सकता है कि दोनों से मेटाबोलाइज हो। जैसे हम एस्ट्रोजन की बात करें तो एस्ट्रोजन देखिए ये फेज़ वन में भी ये मेटाबोलाइज होती है और फेज़ वन में ये C Y P three A four से मेटाबोलाइज होती है। तो एस्ट्रोजन फेज़ वन में भी मेटाबोलाइज होगी, उसके बाद फेज़ वन के बाद फिर ये मेटाबोलाइज होती है फेज़ टू में, और इसमें इसका ग्लूकोरोनाइजेशन होता है, ठीक है। तो यही यहाँ पे बताया गया कि ये फेज़ वन में भी हो सकती है, फेज़ टू में भी हो सकती है इंडिपेंडेंटली, या हो सकता है दोनों से मेटाबोलाइज हो। और फिर बताया गया these reaction serve to bio activate और डीएक्टिवेट सब्सटेंस। तो इसमें क्या होता है, ड्रग्स हो सकता है एक्टिवेट हो जाए, बायो एक्टिवेट या डीएक्टिवेट हो जाए। तो बायो एक्टिवेट मतलब कि जैसे प्रो ड्रग है तो जब इसका मेटाबॉलिज्म होता है तो ये एक्टिवेट हो जाती हैं। जैसे हम बात करें, देखिए प्रो ड्रग में लीवोडोपा, क्लोपिडोग्रेल और इसी तरीके से all ACE inhibitors except captopril और लिसिनोप्रिल। तो ये दोनों प्रो ड्रग नहीं है, बाकी जितनी प्रो ड्रग हैं ये फेज़ वन में ये वाली सारी एक्टिवेट होती है। वही आप बताएँगे बायो एक्टिवेट और डीएक्टिवेट, और मोस्टली ड्रग जो होती हैं वो डीएक्टिवेट होती हैं। And do not have take place subsequently. और ये दोनों ऐसा नहीं है कि एक साथ हो, दोनों अलग अलग इंडिपेंडेंटली होती हैं। तो जैसे that is phase one can follow phase two और take place a single reaction. तो फेज़ वन के बाद फेज़ टू हो सकता है, जैसे कि हम बताएँ कि एस्ट्रोजन की कंडीशन में, और हो सकता है दोनों अलग अलग हो, इसमें कोई रिलेशन ना हो, ये बता दिया गया। और उसके बाद फिर ये बताया गया कि geriatric patient lose phase one first. तो जीरियाट्रिक पेशेंट जो होते हैं, ओल्ड एज पेशेंट, इसमें सबसे पहले फेज़ वन रिएक्शन जो होती है ये डिसफंक्शनल हो जाती है। तो ये वाली फेज़ पहले डिसफंक्शनल होगी। और patient who are slow acetylators have increase adverse effect from certain drugs because of decrease rate of metabolism. तो जिन पेशेंट में स्लो एसिटाइलेटर्स होते हैं उनमें ड्रग्स का एडवर्स इफेक्ट बढ़ने का चांस ज़्यादा होता है, यानी ड्रग ड्रग की टॉक्सिसिटी बढ़ने की चांस ज़्यादा होती है। देखिए एसिटाइलेशन में ड्रग इनएक्टिवेट होती है, तो अगर एसिटाइलेशन नहीं हो रहा है तो ड्रग की टॉक्सिसिटी बढ़ने का चांस ज़्यादा हो जाता है because of decrease rate of metabolism, क्योंकि रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म कम हो जाएगा इस वजह से, जैसे कि आइसोनायाजाइड है। तो यहाँ पे ड्रग मेटाबॉलिज्म में यह बताया गया कि दो फेज होते हैं। तो देखिए lipophilic drugs, mostly drug lipophilic होती हैं और लाइपोफिलिक फेज वन में जाती हैं और फेज वन में स्लाइटली पोलर हो जाती हैं। देखिए यहाँ पे रिडक्शन होता है, ऑक्सीडेशन होता है और हाइड्रोलिसिस होती है। तो इस तरीके से ड्रग इनएक्टिवेट भी हो सकती है या एक्टिव होगी, जैसे कि हम बात किए कि प्रोड्रग्स एक्टिवेट हो जाती हैं। और इस फेज वन का मेन काम क्या होता है, ड्रग इनएक्टिवेशन, और ड्रग एक्टिवेशन इसका सेकेंडरी फंक्शन होता है। और थर्ड इसका जो रोल होता है वो वाटर सॉल्युबिलिटी को ही इंक्रीज करती है। देखिए स्लाइटली पोलर मेटाबोलाइट्स में इसको कन्वर्ट करती है।
और फेज टू में देखिए कुछ ड्रग्स जो पोलर ड्रग्स होंगी वाटर सॉल्युबल्स, वो डायरेक्ट फेज टू में आएंगी, यहाँ पे रिएक्टिव ऑक्सीजन मेटाबोलाइट्स में कन्वर्ट होंगी। और यहाँ पे देखिए जी ए एम एस चार टाइप की रिएक्शन होती हैं। तो जी से हो गया ग्लूकोनाइजेशन, ए से एसिटाइलेशन, एम से मिथाइलेशन और एस से सल्फेशन। तो इस तरीके से ड्रग्स मेटाबोलाइज होंगी और इसके बाद वेरी पोलर हाइड्रोफिलिक मेटाबोलाइट में कन्वर्ट हो जाएंगी एक्सेप्ट एसिटाइलेटेड मेटाबोलाइट्स। तो एसिटाइलेटेड मेटाबोलाइट्स इसमें कन्वर्ट नहीं होंगी। और फिर जब ये बहुत ज़्यादा पोलर हो जाएंगी तो इस वजह से ये एक्सक्रीट हो जाएंगी सीरम के थ्रू, चाहे यूरिन से हो या स्वेट से हो या इसी तरीके से बाइल के थ्रू या स्टूल से एक्सक्रीट हो जाएंगी। तो ये दोनों इंडिपेंडेंट है, ठीक है, ये इसको फॉलो भी कर सकता है, नहीं भी फॉलो कर सकता है। इस तरीके से दवा जो है मेटाबोलाइट हो जाती है, उसका फंक्शन कम हो जाता है, इनएक्टिव हो जाती है और बॉडी से एक्सक्रीट हो जाती है।